Learning. आज हम बात करेंगे FIRE SAFETY AWARENESS के बारे में कि FIRE SAFETY क्या होती है और इन केस ऑफ फायर आपको क्या करना चाहिए, फायर की कितनी टाइप्स होती हैं, ये सारी चीज़ें आज हम देखेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज हम ये सीखेंगे कि फायर क्या होती है, क्लासेस ऑफ फायर क्या होती हैं, what to do in case of fire, आग लग जाए तो क्या करना होता है, टाइप्स ऑफ extinguisher कितने होते हैं, how to use fire extinguisher, methods of extinguishing, यानी कि फायर फायर को बुझाने के कौन से तरीके होते हैं। तो सबसे पहले जो बुनियादी ज़रूरियात होती हैं इंसान की, वो आग, हवा, पानी और ज़मीन। आग, हवा, पानी और ज़मीन, ये बेसिकली जो है इंसान की जो है वो नीड्स हैं। ये इंसान के दोस्त भी हो सकते हैं और दुश्मन भी हो सकते हैं। तो फायर ट्रायंगल के बारे में जान लेते हैं। फायर ट्रायंगल बेसिकली तीन चीज़ों से मिलके बनती है, जिसमें टेम्परेचर है, ऑक्सीजन है और आपका जो है वो फ्यूल है। हीट, फ्यूल और आपकी ऑक्सीजन। जब ये तीन चीज़ें मिलती हैं तो तब आग लगती है। अगर ये तीन चीज़ें हों तो आप आग को लगा सकते हैं। इन तीन चीज़ों में से अगर कोई भी चीज़ ना हो तो आपकी आग नहीं लग सकती। तो अगर आप आग को बुझाना चाहते हैं तो इन तीनों में से किसी एक को आपको कट करना पड़ेगा, फिर आप जो है वो आग को बुझा सकेंगे। इसी तरह अगर आपको आग लगानी हो तो ये तीनों चीज़ें आपको मिल, मिलानी पड़ेंगी, फिर जाके आग लगेगी। ये होती है बेसिकली फायर ट्रायंगल, जिसमें तीन चीज़ें आती हैं, हीट, फ्यूल और ऑक्सीजन, या ऑक्सीजन यानी कि हवा। आग लगने की कॉमन कॉजेज़ ऑफ फायर कौन सी होती हैं? उसमें फ़िज़िकल कॉजेज़ हो सकती हैं, केमिकल कॉजेज़ हो सकती हैं या रेडियोलॉजिकल कॉजेज़ होते हैं। फ़िज़िकल कॉजेज़ में जैसे आपकी फ्रिक्शन हो गई, केमिकल कॉजेज़ में आपके कोई केमिकल हो गया हैज़र्डस जिसको आग लग सकती है, और इसी तरह जो रेडियोलॉजिकल कॉज है उसमें आपकी जो है रेडिएशन इन्वॉल्व हो जाती है, जैसे आपका माइक्रोवेव ओवन है उसमें रेडिएशन इस्तेमाल होती हैं, उसमें आपकी आग लग सकती है। इसी तरह हम क्लासेस ऑफ फायर पे आ जाते हैं तो क्लासेस ऑफ फायर जो हैं A B C D E F, ये तकरीबन छः किस्म की फायर होती है। ए जो होती है वो सॉलिड मटेरियल की फायर होती है, जैसे लकड़ी हो गई, वुड हो गई, पेपर हो गया। बी जो है वो फ्लेमेबल लिक्विड्स की होती है, जैसे कि डीजल हो गया, पेट्रोल हो गया। सी जो है वो फ्लेमेबल गैसेस की होती है, जैसा कि हमारी नेचुरल गैस हो गई। फ्लेमेबल मेटल्स, डी जो है वो मेटल्स की फायर होती है, जैसे कि मैग्नीशियम हो गई, इस तरह और टाइटेनियम मेटल होगी। वैसे तो मेटल्स को आग नहीं लगती, लेकिन कुछ मेटल ऐसी होती हैं कि कुछ इंडस्ट्री ऐसी होती है जहाँ में हम मेटल्स की फ़ाइन कटिंग करते हैं। आपको पता है कि जब भी आप किसी चीज़ को फ़ाइन उसमें कन्वर्ट करते हैं तो उसको आग लग जाती है। जैसे अगर लकड़ी को बिल्कुल बारीक काट दें उसको बहुत जल्दी आग लग जाती है। इसी तरह मेटल को जब आप बहुत बारीक बारीक उसके जो है साइज़ में करेंगे, उसको आग लगाएंगे तो मेटल को भी आग लग जाती है। तो मेटल की फायर जो है वो डी टाइप फायर कहलाती है। इसी तरह इलेक्ट्रिकल फायर्स आपको पता है घरों में सर्किट्स पे और बहुत सारी चीज़ों पे जो है वो आग लग जाती है। और एफ़ जो है ये किचन फायर है, जिसमें आपका जो है कोई आपका हॉट ऑयल हो, फैट्स हों, या किचन में आप जो भी ऑयल इस्तेमाल करते हैं उसकी फायर को जो हम कहते हैं किचन फायर या एफ़ टाइप फायर।
तो ठोस अज्जा की जो फायर होती है उसमें वुड आ जाता है, लकड़ी, कपड़ा, कागज़, रबड़, प्लास्टिक। इसी तरह जो लिक्विड की फायर होती है उसमें आपका पेट्रोल आ जाता है, केमिकल आ जाता है, डीजल आ जाता है और पेंट आ जाता है। इसको बी क्लास फायर कहते हैं। सी क्लास फायर में आपकी गैसेज आ जाती हैं, propene propane, butane, methane. D class में आपकी मेटल की फायर आ जाती है जिसमें मैग्नीशियम है, टाइटेनियम है, सोडियम है, लिथियम है और पोटाशियम है। ई टाइप में आपकी इलेक्ट्रिकल फायर आ जाती है जैसा कि आप देख रहे हैं। उसके बाद एफ़ टाइप में आपकी किचन फायर आ जाती है, जैसा कि माइक्रोवेव ओवन हो गया या आपकी कोई चिकनाई वाली ऐसी चीज़ जिसको आग लगती हो, जैसे फैटी ऑयल्स होते हैं जो हम किचन में इस्तेमाल करते हैं। अब हम देखेंगे कि इन फायर पे कौन कौन से एक्सटिंग्विशर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ड्राई टाइप केमिकल पाउडर इसका जो है ब्लू कलर होता है, इसकी कोडिंग ब्लू होती है और ये इसको ऑल टाइप ऑफ फायर भी कहते हैं, लेकिन ये एक्सेप्ट इलेक्ट्रिकल फायर के अलावा बाकी सब के लिए ये मौजू होता है। वैसे तो आप इसको इलेक्ट्रिकल पे भी लगा सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिकल पे क्योंकि ये पाउडर होता है तो इससे हमारे जो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट हैं वो जो है वो काबिल इस्तेमाल नहीं रहते, तो कोशिश की जाती है कि इलेक्ट्रिकल पे साइड पे हमारा सी ओ टू एक्सटिंग्विशर इस्तेमाल हो। तो ड्राई केमिकल पाउडर कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल हो सकता है? वुड की आग, paper, rubber, plastic, fibre, kitchen fire, petrol, diesel, chemical और पेंट, इन सब की जो फायर होती है वहाँ पे आप डी सी पी पाउडर को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह कार्बन डाइऑक्साइड को सिर्फ हम इलेक्ट्रिकल के लिए यूज़ करते हैं। और उसके बाद होता है foam, aqua film film filling foam, A triple F इसको कहते हैं। इसकी कोडिंग जो होती है वो स्किन कलर की होती है और ये पेट्रोल, डीजल, पेंट और गैसेस की फायर के लिए इस्तेमाल होता है ज़्यादातर। बेसिकली जो फॉर्म होता है ये इन उन लिक्विड्स के लिए इस्तेमाल होता है जो वॉलेटाइल होते हैं, जैसे पेट्रोल हो गया, अमोनिया हो गई। तो क्या होता है कि ये क्या करता है, एक लेयर बना देता है हमारे वॉलेटाइल लिक्विड्स के ऊपर, जिससे क्या होता है कि वो हमारा जो लिक्विड है वो एवेपोरेट होना बंद कर देता है, जिससे जो है उसके वेपर्स को आग नहीं लगती। उसके बाद आगे इनकी कोडिंग के हिसाब से हम देखेंगे कि हर किस्म की आग के लिए ब्लू कोडिंग होती है, बिजली की आग के लिए ब्लैक और पेट्रोल, डीजल, पेंट और केमिकल की आग के लिए ये स्किन कलर होता है। तो उसके बाद इंशाल्लाह अब अगले लेक्चर में हम देखेंगे आग को बुझाने के कितने तरीके हैं और किस तरह से हम उसको बुझा सकते हैं। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।